तो गाइस इस क्वेश्चन में हमें जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग कह सकते हैं कि हीट किसमें ज़्यादा प्रोड्यूस हो रहा है, किसमें कम प्रोड्यूस हो रहा है, हमें इसकी बात करनी है। हम लोग जानते हैं जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग के लिए अगर फॉर्मूला हम लोग देखें तो क्या होता है आपका I square R into T होता है। और आप ये भी कह सकते हो अगर आपको पावर दे रखा है P है और टाइम T है तो P into T भी लिख सकते हो। अच्छा, P के तीन फॉर्मूले होते थे, हम लोग अगर P के फॉर्मूला I into we रखें तो ये फॉर्मूला क्या हो जाएगा हीट का, I into V into T हो जाएगा। लेकिन अगर आप पावर का फॉर्मूला क्या रखो, V square by R into T रखो, ठीक है, V square by R power का फॉर्मूला हो गया, तो आपका हीट जो प्रोड्यूस्ड हो गया V square by R into T हो गया। और एक ऊपर हमने लिखी दिया है जो आई स्क्वायर are है, पावर का फॉर्मूला रखा है। तो आपके पास यहाँ पे चार फॉर्मूला है और चार फॉर्मूले में से आप किसी को इस्तेमाल करके करेक्ट डिसीजन की तरफ आप पहुँचने की कोशिश करोगे। खैर, हम लोग देखते हैं कि जो हमारे पास गिवन सिनेरियो है, इस सिनेरियो में हर जगह जो पोटेंशियल डिफरेंस है या सोर्स है वो आइडेंटिकल लगा हुआ है। इसका मतलब हमारे पास जो V है तीनों ही सर्किट में आइडेंटिकल है। तो जाहिर सी बात है कि हम किस फॉर्मूले को प्रीफर करेंगे, फोर्थ फॉर्मूले को प्रीफर करेंगे कि V हमारा आइडेंटिकल है और सेम टाइम के लिए जाहिर सी बात है हीट प्रोड्यूस हम लोग कंपेयर कर रहे होंगे। इसका मतलब ये जो दोनों फैक्टर्स हैं ये डिटरमाइन नहीं करेंगे, डिफ्रेंशिएट नहीं करेंगे सर्किट्स में। इसका मतलब सिर्फ डिफ्रेंशिएट कौन करेगा, रेजिस्टेंस। इसका मतलब कि जो आर इक्वलेंट है, ठीक है, जो भी सर्किट का आर इक्वलेंट होगा उसके ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा हीट प्रोड्यूस। जिसमें आर इक्वलेंट सबसे कम होगा उसमें हीट प्रोड्यूस जाहिर सी बात है क्या होगा, अगर आर इक्वलेंट घटता है तो जाहिर सी बात है हीट प्रोड्यूस क्या होगा, इंक्रीज करेगा। अब जैसा हम लोग जानते हैं कि हमारे पास यहाँ पे पहले वाले सर्किट में जो आर है, आर इक्वलेंट है, सिंगल सा रजिस्टर है, तो उसका आर इक्वलेंट टू ओम हो जाएगा। लेकिन हम लोग सेकेंड वाले में देखें तो सेकेंड वाले में दो ओम से तो ज़्यादा आएगा, क्योंकि दो ओम के दो, दो प्लस दो चार ओम आ जाएगा। और तीसरे वाले में हम लोग कहेंगे कि ये दो और दो पैरेलल एडअप है। इसका मतलब हम लोग जानते हैं कि जब भी पैरेलल कॉम्बिनेशन होता है तो उसका जो आर इक्वलेंट होता है lesser than the least resistance in the combination होता है। खैर, यहाँ पे दो ओम लीस्ट अगर हम मान लें तो आंसर दो ओम से कम होने वाला है। जब भी आप कैलकुलेट करोगे तो इसका जो आर इक्वलेंट आएगा वो वन ओम आएगा। तो क्लियरली ये बात साफ-साफ दिख रही है कि आर इक्वलेंट थर्ड सर्किट में सबसे कम है। तो जाहिर सी बात है इसमें जो हीट प्रोड्यूस्ड है अगर एस थ्री कह रहे हैं तो वो सबसे ज़्यादा हो जाएगा और आर इक्वलेंट सेकेंड सर्किट में सबसे ज़्यादा है, इसका मतलब हीट प्रोड्यूस जो सेकेंड सर्किट में होगा वो सबसे कम हो जाएगा। और जो आपका फर्स्ट सर्किट है H2 है, सॉरी यहाँ H2 लिखना चाहिए हमें, H1 है वो लाइज इन बिटवीन, इसका मतलब ये सीक्वेंस हो जाएगा। खैर हम ऑप्शन देखते हैं कौन सा हमें ऑप्शन ऑप्ट करना है। तो क्या कहा गया है, same in all the cases, बिल्कुल गलत। मिनिमम इन केस वन, नहीं ये तो बीच में है। मैक्सिमम इन केस टू, ये भी गलत है। यहाँ पे अगर करेक्ट सेंटेंस देखा जाए तो हम क्या कहेंगे, मिनिमम इन केस टू, ये भी गलत है। तो जाहिर सी बात है कि मैक्सिमम इन केस थ्री, ये बिल्कुल ऑप्शन करेक्ट है, तो हम इस ऑप्शन को ऑप्ट करेंगे। Thank you guys.